मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2023 में Lalita Saptami kab hai, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा विधि क्या है, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, ललिता सप्तमी हर वर्ष भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को मनाई जाती है, जो राधा अष्टमी से एक दिन पहले पड़ती है। ललिता सप्तमी को ललिता देवी के सम्मान में मनाया जाता है। ललिता देवी राधा देवी की करीबी दोस्त थी, इसलिए आज का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि ललिता देवी और राधा रानी भगवान श्री कृष्ण की सबसे प्रिय थी, इसलिए आज के दिन भगवान श्री कृष्ण के साथ ललिता देवी की पूजा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। मित्रों, अब ललिता सप्तमी की पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। ललिता सप्तमी के दिन सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्म से निवृत्त होकर स्नान आदि करके भगवान गणेश का ध्यान करें। इसके बाद भगवान गणेश, देवी ललिता, माता पार्वती, देवी शक्ति, भगवान शिव और शालिग्राम की विधिवत तरीके से पूजा करें। साथ ही नारियल, चावल, हल्दी, चंदन का पेस्ट, गुलाल, फूल और दूध देवताओं को प्रसाद के रूप में अर्पित करें। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2023 में ललिता सप्तमी 22 सितंबर दिन शुक्रवार को मनाई जाएगी।